मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। जानते हैं कि शनि महाराज 5 फरवरी को ये अस्त होने वाले हैं और 12 मार्च तक लगभग ये अस्त रहेंगे। एक आध दिन कम ज़्यादा हो सकता है क्योंकि अलग अलग पंचांग में एक आध दिन का फ़र्क है। मैं ये 5 फरवरी को अस्त हो जाएंगे और लगभग 35 दिन तक अस्त रहेंगे। सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेंगे इसकी मैं जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि वालों के विषय में। मेष राशि में शनि महाराज ये होते हैं आपके कार्य क्षेत्र के मालिक और यहाँ पर जब ये अस्त होंगे तो आपको लगभग 35 दिन यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो विशेष सावधानी से काटने होंगे। बॉस उच्च अधिकारी से आपको बना करके रखना होगा, अनबन की स्थिति उत्पन्न नहीं होने देना है। इसके अलावा कोई भी काम आप जल्दबाजी में न करें, अन्यथा आप परेशानी में पड़ सकते हैं। शनि का यह जो गोचर है जॉब और व्यवसाय को खराब करने का काम करेगा। अस्त होना शनि का मेष राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। हालांकि आमदनी दिखाई पड़ रही है क्योंकि सूर्य अस्त करते हैं और सूर्य भी बैठेंगे 11वें भाव में, तो पैसा आपके पास आता रहेगा, लेकिन बॉस उच्च अधिकारी से संबंध न खराब हो, इसके प्रति आपको विशेष सतर्कता बरतनी होगी 5 फरवरी से लगा करके 12 मार्च तक। बात करते हैं अगली राशि वृषभ की। यदि आपकी चंद्र राशि वृषभ है तो ऐसे में शनि महाराज अस्त होंगे आपके दसम भाव में। दसम भाव में जब ये अस्त होंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ आपको दिक्कत अनुभव होगी और साथ ही साथ बॉस उच्च अधिकारी से संबंध आपके खराब होते हुए नजर आएंगे। हालांकि यहाँ पर सूर्य बैठेंगे, अपने स्थान को देखेंगे तो कुछ मामलों में आपको राहत भी दिलाएंगे, क्योंकि सूर्य से जब ये अस्त होंगे सूर्य महाराज सब सप्तम का योग बना देंगे। लेकिन जब भाग्य का मालिक कर्म का मालिक हो करके शनि अस्त होंगे तो कुछ न कुछ दिक्कत आपको अवश्य फेस करनी पड़ेगी। तो धैर्य से काटें, सूर्य भगवान को जल दें और साथ ही साथ शनि देव के मंत्रों का भी इस समय आप जप कर सकते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद बात करेंगे अगली राशि मिथुन की। तो मिथुन राशि में भाग्य भाव में शनि अस्त होंगे तो यहाँ पर थोड़ा भाग्य आपका डामाडोल होगा, भाग्य उतना बढ़िया साथ नहीं देने वाला है जितना अच्छा देना चाहिए। इसके अलावा आयु स्थान के भी ये स्वामी होते हैं शनि महाराज। ऐसे सब जब शनि अस्त होंगे तो एक तरफ भाग्य रुकेगा और दूसरी तरफ कहीं ना कहीं भाग्य के साथ साथ आपका स्वास्थ्य भी डगमगा सकता है, ऐसे योग बने हुए हैं। तो 5 फरवरी 2023 से लगा करके लगभग 12 मार्च तक आपको चाहिए कि कम से कम कुछ न कर सकें तो शनिवार शनिवार शनि मंदिर में जा करके एक चार मुखी दीपक जरूर जलाएं और साथ ही साथ सूर्य देव के को भी अर्घ देते रहें। इसके बाद बात करेंगे अगली राशि कर्क की। तो यदि आपकी चंद्र राशि कर्क है तो शनि महाराज अस्त होंगे ये आपके अष्टम भाव में। अष्टम भाव में जब ये अस्त होंगे, आयु के स्वामी हैं, तो सबसे पहली चीज़, यदि आप विवाहित हैं तो वैवाहिक जीवन में कुछ ना कुछ दिक्कत आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आयु के मालिक होकर के आयु भाव में अस्त हैं तो ऐसे में स्वास्थ्य भी आपका डगमगा सकता है। और साथ ही साथ यदि कोई ज़्यादा बुजुर्ग है, लंबे समय से बीमार चल रहा है, तो आयु खंड उसका पूरा हो गया है तो उसके लिए विशेष दिक्कत उत्पन्न होगी। उपाय के तौर पे आपको शनि के मंत्रों का जप करना चाहिए और साथ ही साथ सूर्य देव को अर्घ रेगुलरिटी से देना चाहिए ताकि इस दुष्प्रभाव से आप निकल सकें। बात करेंगे सिंह राशि वालों की। तो सिंह राशि में आपके लिए कोई विशेष दुष्प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। लग्नेश सप्तम भाव में बैठ करके शनि को अस्त करेंगे तो इसका मतलब ये रहा आपका स्वास्थ्य तो ठीक ठाक बना रहेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। सब सप्तम का योग बनेगा तो आपको मान सम्मान भी भारी मात्रा में मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, अगर आप विवाहित हैं तो वैवाहिक जीवन में इस समय आप डिस्टरबेंस अनुभव करोगे, वैवाहिक जीवन कहीं ना कहीं गड़बड़ा सकता है। ऐसे में आप शनिवार शनिवार जाकर के दीपक जलाएं शनि मंदिर में और साथ ही साथ अपने लग्नेश को यानी कि सूर्य भगवान को अर्घ देते रहें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का भी जप करते रहें। इसके बाद बात करेंगे अगली राशि कन्या की। यदि आपकी चंद्र राशि कन्या है तो यहाँ पर शनि महाराज जो लंबे समय के बाद आपको अच्छा फल देने आ रहे थे, ये अस्त हो जाएंगे छठे भाव में। छठे भाव में जब ये अस्त होंगे तो इस समय संतान से संबंधित आपको दिक्कत उत्पन्न हो सकती है। संतान का मन पढ़ाई से भटक सकता है। इसके अलावा कहीं ना कहीं आय भी आपकी प्रभावित होगी, क्योंकि उच्च स्थान इनका पड़ता है आपका द्वितीय भाव। तो ऐसे में आपको दो समस्या होंगी। हालांकि सूर्य यहाँ पर जब बैठेंगे तो शत्रुहंता योग बनाएंगे, कोर्ट कचहरी मुकदमों से राहत दिलाने का काम ये अवश्य करेंगे।
तो ऐसे में आप उपाय के तौर पे शनिदेव को इस समय लगभग 30-35 दिन का जो यह समय है मजबूत करें। एक दीपक शनि महाराज के निमित्त जरूर जलाएं शनि मंदिर में जा कर के, तो आपके लिए अच्छा है। इसके बाद बात करेंगे अगली राशि तुला की। यदि आपकी चंद्र राशि तुला है तो तुला राशि में ये ग्यारहवें भाव में अस्त होने जा रहे हैं, सॉरी पंचम भाव में अस्त होने जा रहे हैं शनि महाराज। पंचम भाव में जब शनि अस्त होंगे तो सबसे बड़ी दिक्कत तो उन महिलाओं के लिए हो जाएगी जो गर्भवती हैं, क्योंकि गर्भहानि के योग बनेंगे, संतान से संबंधित दिक्कत उत्पन्न हो सकती है, ऐसे भी योग बनेंगे। लेकिन आपके लिए थोड़ा प्लस पॉइंट बना हुआ है तुला राशि यदि आपकी है। आमदनी आपकी ठीक ठाक बढ़िया होती रहेगी, क्योंकि इस समय सूर्य सब सप्तम का योग बनाएंगे, अपने राशि पे दृष्टि डालेंगे तो कहीं ना कहीं आय आपकी लगातार होती रहेगी। इसके बाद अगली जो राशि है जिन पर शनि अस्त होंगे वहां रहेगी वृश्चिक। वृश्चिक राशि के चौथे भाव में शनि अस्त हो जाएंगे। वैसे ये ढैया का प्रभाव दे रहे हैं, लेकिन चौथा भाव हमारे होता है चेस्ट का, माता का, तो ऐसे में माता का स्वास्थ्य कहीं ना कहीं डगमगा सकता है। माँ का विशेष ध्यान रखें। अगर आपको छाती से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत पहले से चली आ रही है तो इस समय थोड़ा आप सतर्कता बरतें, परेशानी होने पे चिकित्सक की परामर्श लें और थोड़ा बहुत योग करते रहें ताकि आपका स्वास्थ्य न डगमगाए। उपाय के तौर पे आप शनिवार शनिवार शनि मंदिर में दीपक भी जला सकते हैं और साथ ही साथ सूर्य भगवान को नित्य प्रतिदिन अर्घ देते रहें ताकि आप परेशानी से बचे रहें। बात करेंगे अगली राशि धनु की। यदि आपकी चंद्र राशि धनु है तो शनि महाराज अस्त होने जा रहे हैं आपके तीसरे स्थान में। यहाँ पर जब शनिदेव अस्त होंगे तो इस समय छोटे भाई बहनों के लिए थोड़ा कष्टदायक स्थिति उत्पन्न होगी। बाकी भाग्य आपका जबरदस्त तरीके से साथ देता रहेगा, आपको घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आपके लिए शनि का अस्त होना कोई खास दुष्प्रभाव नहीं डालने वाला है। एक तरफ जहां धन भाव डीएक्टिवेट होगा तो वहीं पे आपका भाग्य जागृत होगा। तो इस समय आपको रिजल्ट 50-50 मिलेगा। आप उपाय के तौर पे सूर्य भगवान को अर्घ देते रहें और यदि समय निकाल सकते हैं तो शनिवार शनिवार शनि मंदिर में जा करके एक दीपक चारमुखी जरूर जला दें।
अब बात करेंगे मकर राशि वालों की। तो मकर राशि में शनि महाराज स्वयं लग्नेश होकर के अस्त होने जा रहे हैं। यह माइनस पॉइंट आपके लिए बना हुआ है। इस समय वाणी दोष भी रहेगा, नेत्रों में आपके पीड़ा भी रहेगी, स्वास्थ्य आपका डगमगा सकता है और साथ ही साथ आर्थिक स्थिति भी आपकी थोड़ा बहुत डामाडोल हो सकती है यदि शनि या सूर्य की दशा चल रही है तो। अगर इनकी दशा नहीं चल रही है तो आपको बिल्कुल भी भी घबराना नहीं है। उपाय के तौर पे ओम शं शनिश्चराय नमः कम से कम 108 बार या इक्यावन बार प्रतिदिन बोलें ताकि आपके ऊपर ज़्यादा इसका दुष्प्रभाव न पड़े। आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप उपाय करेंगे तो यकीन मानिए किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी आपको छू नहीं सकेगी। बात करेंगे अगली राशि कुंभ की। यदि आपकी चंद्र राशि कुंभ है तो शनि महाराज ये आपके लग्न में बैठेंगे और लग्न में जब बैठ करके अस्त हो जाएंगे तो बड़ी दिक्कत वाली बात आपके लिए रहेगी। इस समय आपका स्वास्थ्य डगमगा सकता है और स्वास्थ्य यदि आपका डगमगाता है तो उसका एक ही बढ़िया उपाय है कि जितना ही ज़्यादा आप शनि को मजबूत करें और सूर्य देव को जल दें, उतनी ही आपके लिए स्थितियां अनुकूल हो, हो, होते हुए चली जाएंगी। हालांकि इस समय आपका मान सम्मान तो घट जाएगा। दोनों ग्रहों को आपको बैलेंस करना है, क्योंकि अगर आप शनि को बहुत मजबूत करोगे तो आपका वैवाहिक जीवन गड़बड़ा जाएगा और अगर सूर्य को मजबूत करोगे तो आप गड़बड़ा जाओगे। तो ऐसे में रेगुलरिटी से आपको सूर्यदेव को जल देना है लगभग 35 दिन तक, और साथ ही साथ ज़्यादा नहीं कर सकते हो तो इक्यावन बार कम से कम ओम शं शनिश्चराय नमः इस मंत्र का आपको जप करना है ताकि परेशानी से आप बचे रहो, परेशानी आपको छू ना सके। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। यदि आपकी चंद्र राशि मीन है तो आपके बारहवें स्थान में शनि महाराज अस्त होने जा रहे हैं। तो इस समय सभी मीन राशि वालों को अनाब शनाब खर्चों से बचना चाहिए, क्योंकि ऊट पटांग धन आपका व्यय हो सकता है। इसके प्रति आप सावधानी बरतें, उल्टा सीधा जगह पे पैसा खर्च ना करें। उपाय के तौर पे आप सूर्यदेव को अर्घ दें, इतना ही बहुत है। हालांकि यहाँ पर बैठ करके कोर्ट कचहरी मुकदमों से आपको कहीं ना कहीं राहत भी दिलाएंगे सूर्य महाराज। तो सूर्यदेव को जल दें और साथ ही साथ लग्नेश आपके मजबूत अवस्था में जबरदस्त तरीके से बैठे हैं तो आप ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः 21 31 51 बार जितनी बार हो सकता है जप करें और खुश रहें। कल मिलेंगे। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।